नाज़मान लोग क्या चाहते हैं? क्या वो दिवादित मुद्टों के पर चर्जा करना चाहते हैं या वो एक नौकरी चाहते हैं या वो अपने परिवार को आग्या बढ़ाना चाहते हैं? अपनी बेहन बेटियों के लिए सुरक्षा चाहते हैं? वो लोग ये चाहते हैं कि देश मजबूत बने आर्थिक विस्तार हो दरतर भटकना ना पड़े और जो लोग दिवाई देते थे कि हम करप्शन को हटा देंगे काला दन नश्ट कर देंगे और काला दन होता क्या है जो नरेगा का श्रमिक है दिनवाई मेहनत करता हाथ में च्छाले पड़ जाते हैं उस विक्ति को अगर 500 रुपे मिलते हैं तो वो धन काला नहीं है लेकिन वहीं करीब आदमी अगर किसी छोटे अधिकारी को अपनी फाइल लेने के लिए 500 रुपे ग्रिशवत देता है तो वही 500 वनुट काला बन जाता है तो पैसा काला सफेद नहीं होता उसका उप्योग कैसे होता है वो बताता कि काला सफेद है आज के लोग जागरुख हैं आज के दलों को इस बात को समझना चाहिए कि हमारी तरफ जो लोग देखते हैं उम्मीद से देखते हैं हमें हर विक्ती में थोड़ा पात स्वार्थ होता है हर दल में भी हो सकता है लेकिन ये देश किसी भी नेता, किसी भी दल, किसी भी सरकार से बड़ा है और हमको जैसा देश मिला था हम आने वाली पीडी के लिए कैसे उसको बहतर कर सकते तो कम से कम उसको कम तो ना करें और मुझे खुशी है कि काफे सारे आज अख़वार और टीवी चैनल कुछ ऐसे मुद्दों को लेके उनको प्रासंगिक बना रहे हैं जो हमारे समाज किया जरूरत है